हेलो बच्चों, welcome to Success Dreamers The Avengers. आज हम करने वाले हैं आपकी जो बच्चों मैक्रो इकोनॉमिक्स है आपकी ट्वेल्थ क्लास की, उसका chapter number three national income and related aggregates का पार्ट वन। तो बेसिकली ये जो पार्ट है ये आपके चैप्टर नंबर फोर जो है उसका एक तरह से क्या कहते हैं बेस है, क्योंकि जब इसके बाद आप चैप्टर नंबर फोर पढ़ते हो तो चैप्टर नंबर फोर में आप क्या करते हो, उसमें आप National Income निकालना सीखते हो। तो इस चैप्टर में हमने क्या सीखना है बेसिकली, इस चैप्टर में हमको फॉर्मूले सीखने हैं, फॉर्मूले किस तरह से बने हैं और उन फॉर्मूलों को आप किस तरह से चैप्टर नंबर फोर में अप्लाई करेंगे। तो बच्चों ये जो चैप्टर है इसमें आपको मेनली दो चीज़ें बताई जाती है। एक तो टर्म्स आपको बताई जाती है, ठीक है, टर्म्स के टेक्निकल नाम क्या-क्या होते हैं वो, और दूसरी जो है बैलेंसिंग करना आपको सिखाया जाता है। तो इसमें हम यही सारी चीज़ें सीखेंगे और चैप्टर नंबर तीन और चैप्टर नंबर फोर दोनों में ही आप कुछ कुछ प्रैक्टिकल्स भी करेंगे। मेन प्रैक्टिकल तो आपके चैप्टर नंबर फोर के ही होने वाले हैं, बट चैप्टर नंबर तीन में हम कुछ छोटे प्रैक्टिकल्स आपके करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली इस चैप्टर में मैंने आपको बताया कि ये जो हमारा पार्ट वन है इसमें हमने क्या करना है, इसमें हमने टर्म्स सीखनी है। जैसे मैं यहाँ पे कुछ कॉमन टर्म लिखता हूँ, जैसे सबसे पहले टर्म है National Income, ठीक है। दूसरी टर्म मैं लिखता हूँ डोमेस्टिक इनकम, और तीसरी टर्म मैं लिखता हूँ ग्रॉस वैल्यू एडेड, ठीक है बच्चों। National Income, डोमेस्टिक इनकम और ग्रॉस वैल्यू एडेड, तो ये तीन नाम आपने पहले सुने हुए हैं, कोई जो है इसमें डाउट नहीं है। आपने दसवीं क्लास में पढ़ा था इकोनॉमिक्स जो है उसकी बुक पढ़ी थी, उसमें आपने National Income के बारे में पढ़ा था, डोमेस्टिक इनकम के बारे में भी पढ़ा था, वैल्यू एडिशन के बारे में भी आपने पढ़ा हुआ था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इनके टेक्निकल नाम क्या है बच्चों, ठीक है। तो एक्चुअली में जो आपकी National Income होती है उसको हम टेक्निकली क्या कहते हैं, इकोनॉमिक्स की लैंग्वेज में उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है net national product at factor cost, ठीक है, net national product at factor cost, समझ में आया। तो बेसिकली इसको ये कहा जाता है। दूसरा होता है डोमेस्टिक इनकम। डोमेस्टिक इनकम को क्या कहते हैं, Net domestic product at factor cost, ठीक है, net domestic product at factor cost, ये किसे कहते हैं बच्चों? डोमेस्टिक इनकम को। डोमेस्टिक इनकम मतलब हमारी जो है घरेलू आय, National Income मतलब हमारी राष्ट्रीय आय, ठीक है। और जो तीसरी टर्म है हमारी ग्रॉस वैल्यू एडेड, इसका मतलब होता है gross domestic product at market price, ठीक है। तो ये मैंने आपको बच्चों बताया कि कौन-कौन से टर्म जो है उनको क्या-क्या बुलाते हैं। अब जरा इसको हम शॉर्ट में देखें। National Income मतलब क्या हो गया बच्चों? Net national product at factor cost. तो हम इसे और शॉर्ट में इस तरह से लिख सकते हैं, एन फिर एन और P at F C, N N P at F C, ठीक है, N N P F C. Then इसे हम लिख सकते हैं N D P at F C, और इसे हम लिख सकते हैं G D P M P, ठीक है। तो I think आपको ये टेक्निकल जो है नाम इनके समझ में आए होंगे कि भाई हम National Income को टेक्निकली क्या बुलाते हैं, डोमेस्टिक इनकम को हम टेक्निकली क्या बुलाते हैं, और हमारा जो ग्रॉस वैल्यू एडेड है उसे हम टेक्निकली क्या बुलाते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो बच्चों आपको ये अच्छे से मेमोराइज होने चाहिए कि इनके टेक्निकल नाम क्या है, क्योंकि एग्ज़ाम में जो है ये सारी चीज़ें आपको इस तरह से भी पूछी जा सकती है, क्योंकि फॉर्मूले जब आप पढ़ेंगे तो आपको इसी तरह से इसको याद रखना पड़ेगा। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट जो है आपकी बेसिक चीज़ आपकी है कि आपको याद होना चाहिए कि भाई National Income जो होती है उसे क्या कहा जाता है इकोनॉमिक्स की लैंग्वेज में, डोमेस्टिक इनकम को क्या कहा जाता है और आपके जो ग्रॉस वैल्यू एडेड है उसे क्या कहा जाता है। I think आपको इतना क्लियर हो गया होगा। अगर इतना क्लियर हो गया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर से दबा दीजिए। अब, अब हम चलते हैं आगे बच्चों, ठीक है। तो ये मैंने आपको टेक्निकल वर्ड्स बताए। अब थोड़ा सा हम चलते हैं बैलेंसिंग पे। तो ये जो मैं आपको बता रहा हूँ इनको आप अपनी कॉपी में साथ-साथ नोट करते जाइए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपको अभी करा रहा हूँ। तो चलिए अब हम बैलेंसिंग से रिलेटेड कुछ फॉर्मूले आपको कराते हैं। आपको याद होगा जब मैंने चैप्टर नंबर सेकंड आपको बताया था, तो चैप्टर नंबर सेकंड में मैंने आपको कुछ जो है चीज़ें बताई थी, जैसे ग्रॉस और नेट, ठीक है, M P F C, N I T वगैरह कुछ बताए थे, ठीक है। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो आप जो है प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। चैप्टर नंबर सेकंड का मैंने जो Macro Economics का एक प्लेलिस्ट बना रखा है उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो अब हम देखते हैं हमारे जो फॉर्मूलाज हैं रिलेटेड टू बैलेंसिंग। बैलेंसिंग से रिलेटेड कौन-कौन से हमारे फॉर्मूले होते हैं, ठीक है। तो अब देखिए ज़रा, सबसे पहला फॉर्मूला जो हमारा होता है बच्चों क्या होता है, gross equal to net plus, gross is equal to net plus depreciation, ठीक है। Gross equal to net plus depreciation. इसी तरह से net is equal to gross minus depreciation, ठीक है। और ये जो डेप्रीसिएशन होती है, डेप्रीसिएशन को हम कहते हैं कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल, या फिर इसे हम कहते हैं करंट रिप्लेसमेंट कॉस्ट, ठीक है। दूसरी चीज़, ये आपको पहला फॉर्मूला जो है समझ, जो है समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं भी आया तो कोई बात नहीं, इसको जब हम यूज़ करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये आपको बस जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ इसको याद रखना है, इसको अपने कॉपी में नोट कर लेना है, ठीक है। अब इसके बाद अगला आता है आपका एमपी। एमपी मतलब market price is equal to FC plus NIT. NIT मतलब नेट इनडायरेक्ट टैक्स, एफसी मतलब factor cost. FC is equal to MP minus NIT, ठीक है। और अगर आपको एनआईटी नहीं दे रखा, NIT is equal to IT minus subsidies. IT मतलब होता है इनडायरेक्ट टैक्स, एनआईटी मतलब नेट इनडायरेक्ट टैक्स, सब्सिडीज मतलब सब्सिडीज। एनआईटी को हिंदी में कहते हैं बच्चों आपके निवल अप्रत्यक्ष कर, शुद्ध अप्रत्यक्ष कर। IT मतलब इनडायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स मतलब अप्रत्यक्ष कर, सब्सिडीज मतलब आर्थिक सहायता। तो ये हो गया आपका दूसरा। अब हम चलते हैं तीसरे सेट पे। तीसरा सेट है आपका एन एफ, सॉरी, तीसरा सेट है आपका national is equal to domestic minus N F I A, और domestic is equal to national minus, sorry, national ये प्लस रहेगा, ये माइनस एन एफ आई ए, ठीक है। और N F I A is equal to फीफा माइनस फीटा, ठीक है। तो अब ज़रा मैं आपको इनके बारे में बताऊं। देखो एन एफ आई ए का मतलब होता है net factor income from abroad, मतलब जो हम दूसरे देशों से नेट फैक्टर इनकम कमा रहे हैं उसे हम कहते हैं एन एफ आई ए। अब ये नीफा, इसे हम कहते हैं एन एफ आई ए। फीफा मतलब फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड, मतलब दूसरे देशों से जो हमें मिल रहा है उसे कहते हैं factor income from abroad. Factor income from abroad विदेशों से प्राप्त निवल साधन है। फीटा मतलब जो दूसरे देशों को हमसे हो रहा है, फैक्टर इनकम टू अब्रॉड, ठीक है, फैक्टर इनकम टू अब्रॉड ये होता है विदेशों से साधन आय, इसे हम कहते हैं विदेशों को साधन है, ठीक है। तो फीफा में से फीटा माइनस करोगे तो आ जाएगा net factor income from abroad. ये हो गया आपका तीसरा सेट। अब ये मैंने आपको बताया, ये आपको कहीं और इस तरह से नहीं बताया जाएगा। आप दूसरे चैनल्स में भी देख सकते हैं कि आप जो मैं आपको बता रहा हूँ ये कॉन्सेप्ट, ये मेरे को नहीं लगता कि जो है आपको जिस तरह से मैं समझा रहा हूँ उस तरह से कोई समझाएगा। तो आप इसको एक कॉपी पे लिखिए और अच्छे से आप इसको याद कर लीजिए। आपका जो कॉन्सेप्ट है National Income के प्रैक्टिकल्स का वो हंड्रेड परसेंट मैं क्लियर करवा दूंगा। ये आपको बस दो काम करने हैं, फैक्ट जो फॉर्मूले या लिखने हैं, अच्छे से याद करने हैं, और जो जो क्वेश्चंस मैं आपको करा रहा हूँ उनको आपको अच्छे से समझ लेना है। तो फिर कोई भी क्वेश्चन आपका आता है, I don't think आपको वो क्वेश्चन करने में प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। तो ये जो है आप इसको नोट कर लीजिए। तो बच्चों देखो, मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ें आपके लिए नोट करी है, ठीक है। सबसे पहली चीज़ जो है वो है G D P M P और ये है N N P F C. Basically हम यहाँ सीख क्या रहे हैं, हम यहाँ सीख रहे हैं प्रोसेस ऑफ बैलेंसिंग। बैलेंसिंग मतलब अगर आपको दो चीज़ें दे रखी है, दो इक्वेशन दे रखी है, तो उनको आपस में बैलेंस कैसे किया जाए, ठीक है। जैसे ये मैंने यहाँ पे लिखा G D P M P और यहाँ लिखा N N P F C. अब ये दोनों इक्वल तो है नहीं, है ना, ये दोनों इक्वल नहीं है, बट मैंने यहाँ इक्वल का सिंबल यूज़ कर लिया है। तो बैलेंसिंग का मतलब यही है कि इसको और इसको इक्वल कैसे बनाया जाए। तो यहाँ पे जी रिप्रेजेंट कर रहा है बच्चों ग्रॉस को, तो ग्रॉस का रिलेशन किसके साथ है, नेट के साथ। डी रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, डोमेस्टिक को। डोमेस्टिक का रिलेशन किसके साथ है, नेशनल के साथ। एमपी रिप्रेजेंट कर रहा है मार्केट प्राइस को, इसका रिलेशन किसके साथ है, फैक्टर कॉस्ट के साथ, जो मैंने आपको एरो बना के भी दिखाया है। तो अब बात आती है कि भाई बैलेंस कैसे किया जाए। तो अगर मैंने यहाँ पे लिख दिया N N P F C और यहाँ मैंने लिख दिया G D P M P, तो अब हम वापस बैलेंसिंग वाले फॉर्मूलों पे जाते हैं बच्चों, ठीक है। Net equal to gross minus डेप्रिसिएशन। अगर आप नेट में से माइनस कर देंगे, सॉरी ग्रॉस में से माइनस कर देंगे डेप्रिसिएशन, तो आपके पास नेट आ जाएगा। National equal to domestic plus N F I A, ठीक है, और F C is equal to M P minus N I T, ठीक है। तो इस तरह से आप बैलेंसिंग करना सीखते हैं। ये मैंने आपको प्रोसेस बताया एक छोटा सा बैलेंसिंग का। अब जैसे कि इससे रिलेटेड मैं आपको एक दो चीज़ें छोटी-छोटी और बताता हूँ, देखिए ज़रा समझिए इसको। जैसे एक क्वेश्चन लिया, if domestic income is given how you will find national income. मतलब अगर आपको डोमेस्टिक इनकम दी हो तो National Income कैसे निकालेंगे। अब एक चीज़ सिंपल से आपको दिमाग में रखनी है कि जो चीज़ आपको चाहिए उसको आप लिखते हैं लेफ्ट हैंड साइड पे। मतलब हमको चाहिए National Income, है ना। National Income मैंने आपको सबसे स्टार्टिंग में बताया, National Income को कहते हैं हम, National Income को हम कहते हैं N N P at F C. और जो हमें दे रखा है, दे क्या रखा है, डोमेस्टिक इनकम, उसे हम कहते हैं N D P at F C, है ना। तो आप चेंजेस देखिए क्या क्या करने हैं। एन और एन कॉमन है, national equal to domestic plus N F I A, P और पी कॉमन है, एफ सी और एफ सी कॉमन है। इसका मतलब अगर आपको National Income चाहिए और डोमेस्टिक इनकम दे रखा है तो आप डोमेस्टिक इनकम में एक चीज़ और जोड़ देंगे जिसे हम कहते हैं एन एफ आई ए। तो इसी को बच्चों को आ जाता है बैलेंसिंग करना, ठीक है। तो बेसिकली मैंने आपको जो आज की क्लास बताई उसमें मैंने आपको सिर्फ टर्म्स बताई, national income, domestic income, gross value added को क्या कहा जाता है और बैलेंसिंग के फॉर्मूले किस तरह से यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। एक छोटा सा मैंने एग्जाम्पल भी लिया। अब इसका जब मैं आपका पार्ट टू बनाऊंगा तो पार्ट टू में बच्चों मैं आपको इसके प्रैक्टिकल्स बताऊंगा कि किस तरह से इसके प्रैक्टिकल्स करे जाए, बैलेंसिंग के प्रैक्टिकल, क्योंकि आपके एग्जाम में भी कभी-कभी पूछ लेते हैं। एमसीक्यू में तो एक नंबर का क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप, और जो अब आप सिक्स मार्क्स से क्वेश्चन करोगे तो उसमें भी आपकी हेल्प करेगा। आज की क्लास में तो इतना ही। प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन की भी, बेल आइकन भी दबा दीजिए। अगर आपने किसी को शेयर करना है तो आप शेयर भी कर सकते हैं। Thank you.